हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका PKR TECH_CLASSES में। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे MP व्यापम इलेक्ट्रीशियन का सेकंड शिफ्ट का एग्जाम पेपर सॉल्यूशन। ठीक दोस्तों, तो हम लोग इसका फर्स्ट शिफ्ट का पेपर सॉल्यूशन पूरा कर चुके हैं, तो वो जो नहीं देखा है जिसने, तो वो हमारे चैनल PKR TECH_CLASSES में जाके उसे देख सकता है। और जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो हमारे चैनल PKR TECH_CLASSES को सब्सक्राइब करे, लाइक एंड शेयर करे। ठीक दोस्तों, तो बढ़ते हैं पेपर सॉल्यूशन की ओर। ठीक दोस्तों, तो इसके हम लोग इलेक्ट्रीशियन टॉपिक देखेंगे, जहाँ से इलेक्ट्रीशियन यहाँ से टेक्निकल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और क्वेश्चन देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक जरूर देखा करिए, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ठीक दोस्तों, तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। The purpose of using filters in the circuit is to, कि पर्पज में फिल्टर्स का उपयोग किसके लिए किया जाता है। तो दोस्तों जो फिल्टर्स होते हैं उनका यूज किया जाता है एलिमिनेट रिपल्स के लिए। ठीक है, रिपल्स को हटाने के लिए। जैसे कि कहीं पे अगर हम लोगों को दोस्तों डीसी प्राप्त करनी है, एसी से डीसी अगर प्राप्त करनी है, तो जहाँ पे हम लोग अगर फिल्टर लगाएंगे तो हम लोगों को जो पल्सेटिंग डीसी प्राप्त होती है उसको जो रिपल्स आ रहे हैं उसमें, तो उसको हटाने के लिए हम लोग फिल्टर्स का यूज करते हैं। ठीक है, अगला question, internal shorts in the cell plates of lead acid battery. Lead acid battery की सेल प्लेट्स में आंतरिक शॉर्ट्स पर होने पर क्या होगा? अगर उसकी प्लेट्स आंतरिक शॉर्ट सर्किट है तो क्या होगा कि case discharge of cells without connecting to load, कि बैटरी बिना लोड कनेक्ट किए ही डिस्चार्ज हो जाएगी। ठीक है, does not build up voltage when charge, अब जब वो अगर हम लोग चार्ज करेंगे बैटरी तो वो कोई वोल्टेज नहीं बनाएगी या वोल्टेज नहीं, वो चार्ज नहीं होगी एक प्रकार से। या does not deliver current and voltage as sub specified, तो बैटरी पर्याप्त वोल्टेज या हम लोगों को करंट नहीं देगी अगर वो अंदर से उसकी जो दो प्लेट्स हैं, पॉजिटिव प्लेट्स, अगर वो सेल्स की जो प्लेट है वो शॉर्ट सर्किट है तो क्या होगा, ऑल ऑफ द एबव। अगला question, in a high voltage transmission line the earth conductor is used. तो जो हाई वोल्टेज लाइन होती हैं, ओवरहेड लाइन होती हैं, उनमें जो अर्थ कंडक्टर होता है दोस्तों वो का क्या होता है, जैसे कि ये काफ़ी जो हाई वोल्टेज लाइंस होती हैं उनको हम लोग टावरों में भेजते हैं। ठीक दोस्तों, तो इस प्रकार से ये टावर्स होते हैं। ठीक है, ये टावर्स होते हैं, तो जो अर्थ कंडक्टर होता है दोस्तों वो इस तरह से ऊपर जाता है टावर्स में। ठीक है, तो क्या होता है, क्या होगा, एबव the line conductor. ठीक है, लाइन कंडक्टर के ऊपर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, the power factor of AC circuit is defined as the ratio of. तो एसी सर्किट के पावर फैक्टर को हम लोग कैसे परिभाषित करते हैं, किसके अनुपात में, तो हम लोग जो दोस्तों जानते हैं कि कॉस फाई बराबर पावर फैक्टर बराबर होता है आर बाई जेड। ठीक है, रेजिस्टेंस अपॉन इम्पीडेंस। ठीक है, रेजिस्टेंस अपॉन इम्पीडेंस। और एक पावर फैक्टर क्या होता है, कॉस फाई बराबर होता है दोस्तों क्या, real power upon apparent power, मतलब क्या, किलोवाट अपॉन केवीए। ठीक है, अगला question, dynamic inductance is adopted in, मतलब जो डायनेमिक इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है वो किस में अपनाया जाता है, किस में जनरेट होता है, तो दोस्तों ये जनरेटर्स जो होते हैं उनमें डायनेमिकली इंड्यूस्ड एडॉप्टेड होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि फ्यूज इज यूज्ड फॉर, जो फ्यूज का उपयोग है वो किसके लिए किया जाता है? तो दोस्तों फ्यूज का उपयोग हम लोग क्यों करते हैं? फ्यूज को सबसे पहले हम लोग दोस्तों फेज, फेज कंडक्टर में सीरीज में जोड़ते हैं, ठीक है। और वो क्यों लगाते हैं कि वो ओवर एक्सेसिव जो करंट होती हैं उनको ना बहने दे, मतलब कि protect against short circuit current. मतलब शॉर्ट सर्किट करंट का मतलब क्या है कि अगर जो करंट होगी उससे ज-, जिसकी जो रेटिंग होगी अगर उससे ज़्यादा करंट फ्लो होगी किसी इक्विपमेंट में तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, इसी वजह से वो शॉर्ट सर्किट करंट को फ्लो होने से रोकता है, ठीक है। तो फ्यूज की रेटिंग हम लोग उस जो, उम, इक्विपमेंट लगा होता है उसके, उसकी का फुल लोड करंट की रेटिंग से थोड़ा कम रख के फ्यूज लगाते हैं, जिससे कि फुल जो उसकी शॉर्ट सर्किट करंट है उतना फ्लो ना होके फ्यूज पहले ही हमारा सर्किट को ओपन कर दे मेल्ट होके, ठीक है। अगला question, the watt meter reads, तो जो वाट मीटर होते हैं वो क्या दर्शाते हैं दोस्तों? तो वो पढ़ते हैं क्या, एवरेज पावर, ठीक है। जो पावर रीड करते हैं वो करते हैं पी एवरेज, एवरेज पावर। अगला question, in star connection the phase current is as the line current. तो स्टार कनेक्शन में दोस्तों क्या होता है, स्टार कनेक्शन में जो I L होता है वो आई फेज के बराबर होता है, मतलब समान, ठीक है, सेम। एंड जो वोल्टेज होता है वो वी एल बराबर होता है दोस्तों क्या, रूट थ्री वी फेज के। और यही डेल्टा कनेक्शन होता है दोस्तों, तो डेल्टा कनेक्शन में जो वी एल होता है वो वी फेज के बराबर होता है, ठीक है। एंड जो I L होती है वो होती है रूट थ्री आई फेज के, ठीक है। अगला question, if in a three phase motor of 230 volt star connected windings are connected in delta and supplied with 415 volt. तो थ्री फेज की मोटर है, 230 वोल्ट, थ्री फेज 230 वोल्ट की मोटर है, ठीक है। अगर स्टार कनेक्टेड वाइंडिंग है और उसको delta and star connected in delta and supplied with 415, अगर उसको 415 वोल्ट से जोड़ दिया जाए तो क्या होगा दोस्तों, 230 वोल्ट उसकी वोल्टेज रेटिंग अगर 415 वोल्ट में जोड़ देंगे, जोड़ देंगे तो जनरली ये वो जल जाएगी, क्या होगा, मोटर वाइंडिंग will burn. अगला question, H R C fuse is a superior protective device as compare to circuit breaker and relays as far as, कि H R C fuse circuit breaker और रिले की तुलना में श्रेष्ठ संरक्षण उपकरण है, जहाँ तक कि जहाँ पे क्या होता है कि जहाँ पे तापी और जो, अ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्ट्रेसेस होते हैं वहाँ जहाँ पर इन दोनों को कंसिडर किया जाता है, क्या कि both thermal and electromagnetic stresses are concerned. अगला question, one of the important quantities of the oil used in the transformer is, तो ट्रांसफार्मर में हम लोग तेल यूज करते हैं उसका महत्वपूर्ण गुणों में से एक सबसे ज़्यादा क्या होना चाहिए इंपॉर्टेंट, तो वो होता है दोस्तों हाई डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ, ठीक है, उसकी डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ हाई होनी चाहिए, ठीक है।
अगला question, the purpose of connecting the loads in parallel to the supply system है। तो सप्लाई सिस्टम में लोड को या भारों को समांतर क्रम में जोड़ने का क्या उद्देश्य होता है? तो दोस्तों हमने बताया है कि जब लोड को हम लोग, लोड को हम लोग पैरेलल में इसलिए कनेक्ट करते हैं क्योंकि उनको प्रॉपर वोल्टेज प्राप्त हो, ठीक है। पैरेलल में चूंकि वोल्टेज समान होता है तो अगर हम लोग सारे इक्विपमेंट को पैरेलल में जोड़ेंगे तो सबको प्रॉपर वोल्टेज मिलेगा, ठीक है। All the loads would get applied voltage, सभी भारों में दिया गया वोल्टेज पहुंचाना, ठीक है। एंड अगर सीरीज में हम लोग कनेक्ट कर दें लोड को तो ये देखिएगा अगर सीरीज में कनेक्ट करेंगे दोस्तों तो जो पहले इक्विपमेंट जुड़ा होगा वो उसके वो अपने रेजिस्टेंस के हिसाब से उतना वोल्टेज ड्रॉप करा लेगा। इसके बाद अगला, तो जो लास्ट में कोई इक्विपमेंट जुड़ा होगा अगर, तो उसके पास में पहुंचते पहुंचते उसकी वोल्टेज रेटिंग के हिसाब से वोल्टेज नहीं मिलेगा, ठीक है। इसलिए हम लोग जो डोमेस्टिक अप्लायंस होते हैं या कभी भी स्ट्रीट में जो लाइन से जो लाइट कनेक्ट होती हैं सारी की सारी पैरेलल में कनेक्ट की जाती हैं, ठीक है। अगला question, the purpose of providing oil in the transformer is to, transformer में तेल डाले जाने का क्या उद्देश्य होता है? तो ट्रांसफार्मर में तेल दोस्तों हम लोग डालते हैं प्रोवाइड कूलिंग एंड इंसुलेशन के लिए, ठीक है। अगला question, eddy currents are reduced by, जो भंवर धाराएं होते हैं कैसे कम किए जाते हैं? तो दोस्तों हम लोग जो कोर होती है कोर को कैसे बनाएंगे कि making core of laminate lamination applying insulation varnish, ठीक है। तो जो कोर होती है उसको लैमिनेटिंग बनाएंगे इंसुलेटिंग वार्निश के से, ठीक है। अगला question, generators and transformers work on the principle of, तो ट्रांस जनरेटर एंड ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर काम करते हैं? तो दोस्तों हम लोग जानते हैं जो जनरेटर एंड ट्रांसफार्मर हैं वो Faraday's law of electromagnetic induction पर काम करते हैं, ठीक है। जो जनरेटर होता है वो डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ पर काम करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के, एंड जो ट्रांसफार्मर होता है वो म्यूचुअल इंडक्शन पर काम करता है, ठीक है। अगला question, in a semiconductor diode the current through the junction is maximum, कि अर्धचालक जो डायोड है उसके जंक्शन के माध्यम से धारा कब अधिकतम होती है? जब ए, कोई भी अगर एक पीएन जंक्शन डायोड है, ठीक है, सेमीकंडक्टर डायोड है, पीएन जंक्शन डायोड है, तो वो जब अगर फॉरवर्ड बायस कंडीशन में होगा तो उसमें जो करंट होगी तब सबसे ज़्यादा मैक्सिमम फ्लो होगी, तो क्या होगा, व्हेन इज फॉरवर्ड बायस, ठीक है। अगला question, DC shunt motor is used for, DC shunt motor कहाँ के लिए यूज की जाती है, किसके लिए? तो दोस्तों डीसी शंट मोटर हम लोग जानते हैं कि कांस्टेंट स्पीड मोटर होती है जनरली, तो यहाँ पे जहाँ पे कांस्टेंट स्पीड की आवश्यकता होती है वहाँ पे हम लोग डीसी शंट मोटर का यूज करते हैं। अगला question, in star delta starter of an induction motor, induction motor के स्टार डेल्टा स्टार्टर में क्या होता है दोस्तों? तो स्टार डेल्टा स्टार्टर में क्या होता है कि जो अप्लाइड वोल्टेज होता है वो पर phase fifty, fifty five, fifty seven point eight percent of line voltage, ठीक है। वो अप्लाइड वोल्टेज जो प्रति फेज अनुप्रयुक्त वोल्टेज होती है वो लाइन वोल्टेज की सत्तावन दशमलव आठ परसेंट होती है, ठीक है, स्टार डेल्टा स्टार्टर में जब हम लोग इंडक्शन मोटर को स्टार्ट करते हैं।
अगला question, in the use of current transformers one important aspect to be kept in mind is, कि करंट ट्रांसफार्मर के उपयोग में दृष्टिगत रखा जाने वाला महत्वपूर्ण पक्ष क्या होता है कि क्या हम लोगों को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट से ध्यान देना चाहिए कि क्या होता है कि जो उसकी सेकेंडरी होती है उसको हमें कभी भी ओपन नहीं छोड़ना चाहिए, ठीक है। अगर हम लोग ओपन छोड़ देंगे तो उसकी सेकेंडरी में बहुत ज़्यादा फ्लक्स जनरेट होगा जिससे कि वो ब्लास्ट भी कर सकती है, ठीक है। तो उसको किसी न किसी थोड़े से बर्डन से या किसी भार से जोड़े रखना चाहिए। क्या होगा, its secondary should never be open and always it it should be connected with some burden. अगला क्वेश्चन कि most of the industrial load are, जो अधिकांश औद्योगिक भार होता है वो कैसा होता है दोस्तों, तो इंडस्ट्रियल लोड मैक्सिमम दोस्तों होता है अधिकांशतः वो होता है इंडक्टिव नेचर का, ठीक है। अगला question, in AC circuits laminated iron is used to, AC परिपथों में लैमिनेटेड लोहे का प्रयोग किया जाता है, क्यों? क्योंकि दोस्तों उसको रिड्यूस्ड ईडी करंट लॉस करने के लिए, ठीक है, भंवरदान हानि को कम करने के लिए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, if there is to be current flow there should be, कि धारा के प्रवाह के लिए क्या आवश्यक है? तो धारा के प्रवाह के लिए दोस्तों आवश्यक क्या है कि पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है, किसी भी दो टर्मिनलों के बीच में अगर पोटेंशियल डिफरेंस होगा तभी हम लोगों की करंट फ्लो होगी, ठीक है, और करंट हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की ओर फ्लो होती है, ठीक है। अगला question, the conductivity of aluminium as compare to copper is, तो ताम्र की तुलना में एल्यूमिनियम की जो चालकता होती है वो कितनी होती है? तो होती है दोस्तों साठ परसेंट के आसपास, ठीक है। अगला question, which one of the following lamps is commonly used in cinema projector, तो कौन सा लैंप सिनेमा प्रोजेक्टर में मुख्यतः प्रयोग में लाया जाता है? तो ये होता है दोस्तों कार्बन आर्क लैंप, ठीक है, जो कार्बन आर्क लैंप होते हैं ये सिनेमा प्रोजेक्टर में यूज किए जाते हैं मुख्यतः। अगला question, most preferred DC motor for constant speed application, तो स्थिर गति के अनुप्रयोग के लिए सर्वाधिक प्रचलित डीसी मोटर कौन सी होती है दोस्तों? तो ये होती है शंट मोटर, ठीक है, डीसी शंट मोटर को हम लोग कांस्टेंट स्पीड के लिए यूज करते हैं। अगला question, slip ring induction motor is preferred when, slip ring induction motor को कहाँ पसंद किया जाता है कि जब दोस्तों हाई स्टार्टिंग टॉर्क की आवश्यकता होती है वहाँ पे हम लोग स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर का यूज करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि three resistors of same value will absorbed more power when connected to three phase चार सौ वोल्ट सप्लाई इन, कि समान मानों की जो तीन प्रतिरोधकों को जब हम लोग किस में जोड़ें कि वो थ्री फेज चार सौ वोल्ट आपूर्ति संयोजित होंगे तो अधिकतम शक्ति अवशोषित करेंगे। तो ये दोस्तों हम लोग अगर उनको डेल्टा में कनेक्ट करेंगे, क्योंकि डेल्टा में प्रत्येक रजिस्टर के अक्रॉस समान वोल्टेज मिलेगा, ठीक है, तो वो जो पावर है वो मैक्सिमम पावर क्या होते हैं दोस्तों, वी मैक्स बराबर फोर आर टी एच, ठीक है, इस तरह से। तो जो मैक्सिमम पावर लेंगे वो डेल्टा में कनेक्ट होंगे तब मैक्सिमम पावर लेंगे।
अगला question, which lamp can not sustain much voltage fluctuation, कौन सा लैंप अधिक वोल्टेज की अस्थिरता को सहन नहीं कर सकता, मतलब वोल्टेज में वेरिएशन ज़्यादा सहन नहीं कर सकता। तो ये होते हैं दोस्तों इनकंडेंसेंट लैंप, ठीक है। जो इनकंडेंसेंट लैंप होते हैं ये ज़्यादा वोल्टेज में फ्लक्चुएशन सहन नहीं कर पाते, ये फ्यूज हो जाते हैं। अगला question, rotating rectifiers are used in, जो रोटेटिंग रेक्टिफायर्स होते हैं का उपयोग में किया जाता है, किसमें किया जाता है दोस्तों? तो जो रोटेटिंग रेक्टिफायर्स होते हैं वो ब्रशलेस अल्टरनेटर्स में उनका यूज किया जाता है, ठीक है। अगला question, resistance is measured by, तो जो रेजिस्टेंस है वो किसके द्वारा मापा जाता है? तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों वाट मीटर से हम लोग एनर्जी मापते हैं, पावर फैक्टर पीएफ मीटर से पावर फैक्टर मापते हैं, फ्रिक्वेंसी मीटर से फ्रिक्वेंसी मापेंगे एंड ओम मीटर जो होता है उससे हम लोग रेजिस्टेंस मापते हैं। अगला question, in a Zener diode, तो जीनर डायोड में क्या होता है दोस्तों कि जीनर डायोड सबसे पहले रिवर्स बायस में काम करता है, ठीक, रिवर्स बायस में कांस्टेंट वोल्टेज सोर्स की तरह हम लोग उसका इस्तेमाल करते हैं। तो जो जब उसकी हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स बनाते हैं तो रिवर्स बायस वोल्टेज में जब वो आता है तो ब्रेकडाउन वोल्टेज के बाद वो शार्प उसका जो, अ, ग्राफ होता है वो इस तरह से बनता है, ठीक है। तो क्या होता है कि शार्प ब्रेकडाउन अकर से लो रिवर्स वोल्टेज, ठीक है, कि निम्न रिवर्स वोल्टेज पर तीव्र ब्रेकडाउन उत्पन्न होता है, ठीक है, इस तरह से ये ब्रेकडाउन वोल्टेज जो होता है उधर पे शार्प ब्रेकडाउन होता है। अगला question, which winding in a transformer has more number of turns, तो ट्रांसफार्मर की किस वाइंडिंग में फेरों की संख्या अधिकतम होगी? तो दोस्तों जनरली है कि क्या होता है दोस्तों कि ये होता है V two upon V one equal to N two upon N one, इस तरह से जो रेशियो होता है transformation ratio and I one upon I two, ठीक है। तो जहाँ we to अगर मान लिया मैक्सिमम है तो we to अगर ज़्यादा है we one से तो एन टू भी इज़ ग्रेटर देन होगा एन वन से, मतलब नंबर ऑफ टर्न्स जिस वोल्टेज में ज़्यादा होगा, जहाँ वोल्टेज रेशियो ज़्यादा होगा, जहाँ पे वोल्टेज वहाँ पे नंबर ऑफ टर्न्स भी ज़्यादा होंगे। तो क्या होगा कि हाई वोल्टेज वाइंडिंग, ठीक है, जहाँ पे हाई वोल्टेज होगा वहाँ पे नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होंगे। अगला question, single phase induction motor operates on, तो जो सिंगल फेज मोटर होती है वो लगभग, अ, zero point six five, zero point six power factor lagging पर ऑपरेट होती है, ठीक है। अगला question, in a closed circuit the sum of the currents entering and leaving a node is zero, this is divided by using divided by using the, बंद परिपथ या प्रवेश करने वाले तथा निकलने वाले बिंदु पर कुल योग शून्य है, तो इसे किसके नियम द्वारा निष्कर्षित किया जाता है दोस्तों? तो ये होता है क्या, किरचॉफ्स करंट लॉ, ठीक है, कि किसी भी जंक्शन पर आने वाली एंड उस जंक्शन को छोड़ के जाने वाली सभी करंटों का एल्जेब्रिक सम जो होता है वो जीरो होता है, ठीक है, ये होता है किरचॉफ्स करंट लॉ। अगला question, pitch of a screw is, तो स्क्रू की पिच क्या होती है? तो स्क्रू की जो पिच होती है दोस्तों वो होती है axial distance travelled in one revolution of the screw की, स्क्रू द्वारा एक घूर्णन में तय की गई उसकी अच्छी दूरी, ठीक है।
अगला question, which type of wiring gives more mechanical and fire protection. किस प्रकार की वायरिंग अधिक यांत्रिक और अग्नि सुरक्षा देती है? तो ये होती है दोस्तों क्या, कंड्यूट वायरिंग, ठीक है, जो हम लोगों की सतह के अंदर से जाती है पाइप के द्वारा, ठीक है। अगला question, the temperature of a fuse, temperature of a furnace is measured by. तो भट्टी का जो ताप है किसके द्वारा मापा जाता है दोस्तों? तो ये मापा जाता है पायरोमीटर के द्वारा, ठीक है, उत्ताप मापी के द्वारा। अगला क्वेश्चन और इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, the energy in a lead acid battery is stored in the form of, कि लेड एसिड बैटरी में जो ऊर्जा है किस रूप में संचित होती है? तो जो बैटरी होती है दोस्तों उसमें जो ऊर्जा होती है वो केमिकल एनर्जी के रूप में स्टोर्ड होती है, ठीक है। ठीक दोस्तों, तो ये था हम लोगों का सेकेंड शिफ्ट का MP व्यापम इलेक्ट्रीशियन का पेपर सेट का Part-1, ठीक है दोस्तों। तो जिसे भी अगर हमारा वीडियो पसंद आता है तो वो हमारे चैनल PKR TECH CLASSES को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, ठीक दोस्तों।